हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज की इस वीडियो में हम कटोरी ब्लाउज की स्टीचिंग करेंगे जो की 33 चेस्ट साइस का है और यह ब्लाउज हमारा अस्तर वाला ब्लाउज है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने योगप लिया है वैसे तो एक इंच एक्ष्टा लेना चाहिए जब हम इसमें कटोरी जोइन कर लेंगे तो आदा हिंच नीचे से इसकी कटिंग हो जाएगी तो एक इंच एक्ष्टा हमारा रह जाएगा लंबाई देखी यहां से यह मुझे पौने चार इंच पर चाहिए तो मैंने चाहिए जितनी भी आपको तैयार कटोरी चाहिए उसमें से 2,5-3 इंच आपको एक्ष्टा रखना है जितना आपको टक्स की चाहिए उसके हिसाब से यहां पर बढ़ा सकते हैं चाहिए को तो यह था हमारा साइट पार्ट और कटोरी का मेजार्मेंट इसमें मैंने अस्तर और मेन फैबरिक को एक साथ चिपका लिया है तो चलिए अब हम इसमें कटोरी और साइट पार्ट को जो है जॉइंट करते हैं तो यहां पर देखिए कटोरी को उल्टा रखेंगे और साइट पार्ट को सिधा रखेंगे उसके बाद आधा इंच का मार्जिन देकर यहां पर कटोरी को जॉइंट कर लेना है तो कटोरी को थोड़ा सा खीच कर जॉइंट करना है यहाँ पर इस बात का धिहां रखे तो इससे फिनिशिंग आपके अच्छी आएगी देखे आप कटोरी को सिधा करने के बाद नाकुन से क्रीज मना लेंगे जिसे हमें उल्टे की साइड पटा चलेगा कि कितना यहाँ पर सिलाई लगाना है तो देखें एक सिलाई और लगा लेंगे तो डबल सिलाई लगाकर आपको कटोरी को जॉइंट کرना है उसके बाद देखें नीचे की साइड अपको इस तरीके से कटोरी को fold करना है और टक्स की सिलाई लगाना है तो यहाँ पर बीना नापे ही टक्स की सिलाई लगाना है तो टक्स का measurement हम up करेंगे तो यहाँ पर टक्स की उचाई 20.5 इंच की रखनी है 20.5 इंच पर marking कर लेंगे यहां से सवा एक इंच टक्स की चोड़ाई रखी है मैंने तो यहां पर तीरचा लाइन कीशने के बाद यहां पर टक्स की सिलाई लगा लेंगे तो इस तरीके से टक्स की सिलाई लगाने के बाद कटोरी को सिधा कर लेंगे और सामनी की साइट से एक इंच पर मार्किंग करेंगे और देखिए साइट पार्ट की लंबाई जो है पौने 10 इंच चाहिए तो यहाँ पर पौने 11 इंच रखेंगे एक इंच एक्ष्टर रखेंगे और इस तरीके से देखिए तीरचे में मार्किंग कर लेंगे अब जैसा मने मार्किंग किया है उसी के ऊपर देखे इस तरीके से कट लगा तो यहाँ पर मैंने एक्ष्ट्रा फैब्री की कटिंग कर ली है तो अब यहाँ से रहासे हमें कट्री को चेक कर safe टेख कर लेना है झाओं पर देख्च सिराय लगाएंगे तो एक पर सिलाई लगाना पड़ेगा तो इस तरीके से देखे मैंने आपा टक्स की सिलाई लगा ली है अब यहां पर थोड़ा सा बढ़ गया नीचे की साइड उसके हम कटिंग करनेंगे तो फिर से यहां पर चेक कर लेना है आधा इंच उपर से तो अब हमारा यह एक्जेक्ट है आधा इंच बटनव पट्टी की सिलाई में चल जाएगा तो यह 5 इंच तैयाऊ हमारा कटोरी हो जाएगा तो यहां पर देखिए योग पट्टी को मैंने नीचे से सिल लिया है तो योग पट्टी का मेजर्मेंन कुछ इस प्रकार है साइट से पहुने ते नीच तैयार और कटोरी का जो टक्स है उसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे आदा हिंच का मार्जिन देकर यहां पर योगपट्टी को जॉइंट कर लेंगे तो इस तरीके से जॉइंट करने के बाद देखिए जो हमारा में फैबरिक है योगपट्टी का उपर की साइड उसे आदा हिंच fold कर लेंगे अंदर की side और दो point नीचे से silahe लगा लेंगे इस तरीके से fold करके तो इस तरीके से silahe लगाने से जो है silahe हमारा देखता नहीं है underground silahe हो जाता है तो इसी method से आप blouse में jeb भी लगा सकते हैं तो jeb लगाने के लिए आपको जोड़ना पड़ेगा बीच में 1,5 इंच का और अगर आपको jeb नहीं रखना है तो इस तरीके से आप pack कर सकते हैं देखिए सामने से बराबर कर लेंगे और side से भी extra योगपट्टी की cutting कर लेंगे यहाँ पर 5-6 तयार मुझे कटोरी रखनी है तो मार्किंग कर लेंगे और इस तरीके से बराबर कर लेंगे योगपट्टी को यहाँ पर मैंने देखिए योगपट्टी जोइन कर लें फिनिसिंग के साथ अब इसमें हमें बटन पट्टी जो है अटेज करना है बटन पट्टी लगाने के लिए अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों चाहिए तो यहां पर देखिए बैक पार्ट का बीच का कपड़ा जो है निकला हुआ है तो इसे यहां पर डाइंच चोड़ाई पर मार्किंग करने के बाद दोनों साइट से बराबर कट कर लेंगे तो यहां इस तरीके से दोनों साइड मेंने सिलाई लगा लिया है तो बटन पट्टी जोइन्ट करने के लिए देखिए ब्लाउज को उल्टा करके रखेंगे और नीचे से आधा इंच जो है कपड़ा निकाल कर रखेंगे फोल्ड करने के लिए तो मार्जीन आप अपने हिसाब से र इस तरीके से फोल्ड करके पुरा उपर तक सिलाई लगा लेना है तो आपको एक बराबर से फोल्ड करना है इसे और जहां पर हमने सिलाई लगाया था पट्टी को जोइन करते समय उसी के उपर रखकर यहां पर सिलाई लगाना है तो पुरा उपर तक सिलाई लगा लेना है और मजबूती के लिए बटन पट्टी के उपर डबल सिलाई लगा लेना है तो इस तरीके से दिखें मैंने डबल सिलाई लगा लिया है उपर से एक्स्रा पट्टी की कटिंग कर लेंगे तो अब गले के लिए मार्किंग करेंगे देखिए उपर से आधा इंच छोड़ देंगे और जितना भी आपको गला रखना है उसके हिसाब से मार्किंग कर लेना है यहाँ पर गले की लंबाई में पांच इंच रख रही हूं और नीचे से गले की छोड़ाई धा इंच रखेंगे बटन पट्टी को छोड़ कर तो इस तरीके से बॉक्स बना लेना है और गोल गले कर श्रेप दे देना है और गले की कटिंग कर लेना है इस तरीके से तो अब हमें इसमें पाइपिंग लगाना है तो piping लगाने के लिए आपको उरेब कपड़ा कट करना है उसे डबल करके इस तरीके से गले में अटेज कर लेना है तो एक बराबर margin लेते हुए यहाँ पर पूरे गले में उरेब पट्टी को जॉइंट कर लेना है और यहाँ पर आदा इंच जो है पत्टी छोड़ देंगे नीचे फोल्ड करने के लिए तो इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे और सामने से पत्टी को इस ainda लगिंगे ताकि piping जो है हमारा वो एक बराबर से बने तो यहां पर देखिए पीछे की side fold कर लेंगे और piping बना लेंगे पुरी finishing के सांथ गले में तो margin जो है आपका उपर की side होना चाहिए तभी आपकी piping जो है वो एक बराबर से बढ़ेगी तो पाइपिंग के उपर आपको सिलाई नहीं लगाना है जड में सिलाई लगाना है इस तरीके से देखिए पूरे गले में फिनिशिंग के साथ पाइपिंग की सिलाई कर लेनी है तो यहाँ पर मैंने पाइपिंग की सिलाई को कम्प्लिट कर लिया है तो आप देख सकते हैं क काटोरी का पफ भी हमारा कितना अच्छा बना है कितने इस तरीके से मैंने यहां पर काटोरी का फ्रंट पार्ट सिलकर रेडी कर लिया है तो इसी मेथड से आपको दूसरा वाला पाट भी सिलकर तैयार कर लेना है उसमें आपको बटन पट्टी की जगा काच पट्टी लगान हैं इस तरीके से बैक पार्ड जोइंड करने के बाद आरमोल की कटिंग एक सात कर लेंगे बाद में 도 आपने देखा कितने आसान तरीके से हमने काटूरी बलाच की स्टिचिंग की है तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आये ते वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो